मुझे तो ऐसा लगने लगा है कि शायद Prabhas भी कभी-कभी कोने में बैठकर सोचता होगा कि यार मैंने किस मुहूर्त को देखकर बॉलीवुड में एंट्री का सोचा होगा। अच्छा खासा बेचारा बंदा साउथ में बड़ा स्टार बना हुआ था, हर कोई उसको पसंद कर रहा था, हर तरफ से प्यार लुट रहा था। पता नहीं किस घड़ी में बॉलीवुड में आने की सोच ली और जब से बॉलीवुड में आया तब से बंदे का बंटाधार हुआ पड़ा है। पहले साहो, उसके बाद राधेश्याम और अब आदिपुरुष। आदिपुरुष को लेकर तो इतने विवाद हो रहे हैं कि Prabhas खुद भी वाकई में ये सोच रहा होगा कि यार मैंने पता नहीं किसका मुंह देखकर बॉलीवुड में एंट्री की सोची थी। दरअसल अभी कुछ ही दिनों पहले आदिपुरुष का नया पोस्टर जारी किया गया। इस पोस्टर में भगवान श्री राम के साथ साथ माता जानकी और लक्ष्मण को भी दिखाया गया। साथ ही साथ इसमें हनुमान जी भी उनके कदमों में बैठे हुए दिखाई दिए। इस पोस्टर के ऊपर भी बवाल शुरू हो गया। इससे पहले टीजर को लेकर तो काफ़ी कुछ हुआ ही था, लेकिन अब पोस्टर को लेकर भी हो गया है। दरअसल इस पूरे बवाल में क्या कुछ हुआ है और कहाँ पुलिस कंप्लेंट हुई है, इन सभी बारे में बात करेंगे। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Prabhas के बारे में कि भाई Prabhas का आखिर क्या कुछ चल रहा है। लेकिन इससे पहले यदि अभी तक आप लोगों ने मेरे Telegram Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर आप सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको मेरे सभी वीडियोस के अपडेट डायरेक्ट टेलीग्राम पर मिल सके और जितनी भी बंदरबाट सोशल मीडिया पर चल रही है उस बारे में भी आपको जानकारी मिल सके। देखिए, Prabhas और कृति सेनन स्टारर फिल्म आदिपुरुष के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर Om Raut के साथ साथ मूवी की कास्ट के खिलाफ नए पोस्टर की वजह से फिर से एक बार केस दर्ज हो गया है। कहा गया है कि इस पोस्टर से लोगों की धार्मिक भावनाएं आहत हुई हैं, क्योंकि इसमें हिंदू मैथोलॉजी के कैरेक्टर को गलत तरीके से दर्शाया गया है। सनातन धर्म के संत संजय दीनानाथ तिवारी ने मुंबई के साकीनाका पुलिस स्टेशन में मुंबई हाईकोर्ट के वकील आशीष राय और पंकज मिश्रा के जरिए केस शिकायत की। शिकायतकर्ता संजय दीनानाथ के मुताबिक पवित्र ग्रंथ रामचरितमानस से मर्यादा पुरुषोत्तम राम की बायोग्राफी पर आदि पुरुष बनाई गई। उन्होंने आरोप लगाया कि भगवान राम को हिंदू धर्म ग्रंथ रामचरितमानस में जिस तरह से दिखाया गया है और बताया गया है, उसके उलट ही आदि पुरुष के नए पोस्टर में वे दिखाने की कोशिश करी गई। इंडिया टुडे में छपी रिपोर्ट के मुताबिक शिकायतकर्ता ने यह भी दावा किया है कि रामायण के सभी पात्र जनेऊ धारण नहीं करते थे, जिसकी हिंदी सनातनी धर्म में एक अलग महत्ता है। शिकायत में कहा गया है कि हिंदू धर्म ग्रंथ रामचरितमानस के पात्रों को अनुचित वेशभूषा में दिखाया गया है, जिसके कारण हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंची। इस मामले में शिकायतकर्ता ने मुंबई के साकीनाका पुलिस स्टेशन में आदिपुरुष के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर Om Raut और सभी कास्ट के खिलाफ आईपीसी की धारा दो सौ पंचानवे ए, दो सौ अंठानवे, पाँच सौ और चौंतीस के तहत केस दर्ज करवाया है। संजय दीनानाथ तिवारी ने अपनी शिकायत में बताया कि फिल्म आदिपुरुष हिंदुओं के पवित्र धर्म रामचरितमानस के मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के जीवन पर बनाई गई और सनातनी कई युग से श्री राम के चरित्रार्थ का अनुसरण भी करते हुए नजर आ रहे हैं। शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया कि आदिपुरुष के नए पोस्टर में भगवान श्री राम बने Prabhas को बगैर जनेऊ धारण किए दिखाया गया है। इसके साथ ही मां जानकी को भी बिना सिंदूर के दिखाया गया है, जो कि साफ तौर पर गलत है। शिकायतकर्ता ने अपनी शिकायत में कहा कि बॉलीवुड के फिल्म निर्माता जानबूझकर ऐसा करते हैं, जिससे कि वो सनातन धर्म का अपमान कर सके। ये बहुत ज़्यादा निंदनीय है। शिकायतकर्ता ने कहा कि आदिपुरुष के पोस्टर ने हिंदू धर्म का अपमान किया है, जिसके कारण भविष्य में भारत के विभिन्न राज्यों में लॉ एंड ऑर्डर खतरे में पड़ सकता है। कुछ दिनों पहले आदिपुरुष के निर्माताओं ने रामनवमी के शुभ अवसर पर एक नया पोस्टर रिलीज किया था। पोस्टर में Prabhas और सनी कवच और धोती पहने हुए दिखाई दिए और साथ ही साथ हाथ में बाण लिए हुए थे।
कृति एक साधारण साड़ी में सिर ढके हुए थी और उनकी मांग में सिंदूर लगा हुआ था, जबकि देवदत्त तीनों की सेवा में झुके हुए दिखाई दे रहे थे। पिछले साल आदिपुरुष का टीजर रिलीज हुआ था और आते ही विवादों में घिर गया था। पहली वजह हिंदू देवताओं को जिस तरीके से दिखाया गया था उससे लोग आहत हुए थे और इसमें वीएफएक्स के कारण भी लोगों ने जमकर आलोचना करी थी। लोगों ने इसमें रावण बने Saif Ali Khan की दाढ़ी और मूंछ को लेकर भी काफ़ी बवाल काटा था। आदिपुरुष के नए पोस्टर को लेकर अब एक बार फिर से विवाद शुरू हो गया है। हाल ही में Prabhas स्टारर फिल्म का नया पोस्टर सामने आया था और ऑब्वियस सी बात है उसी के ऊपर इस समय ये पूरा का पूरा बंदरबाट चल रहा है। और अब ये जो विवाद शुरू हुए हैं इसको लेकर क्या कुछ बातें सामने आती हैं तो वक्त बताएगा, लेकिन उसके बावजूद भी जिस तरीके से इसको लेकर ये पूरी कंट्रोवर्सी चल रही है वो साफ तौर पर ये बताने के लिए काफ़ी है कि जो भी कुछ चीज़ें चल रही हैं वो कहीं से कहीं तक भी मूवी को लेकर तो पॉजिटिविटी नहीं बना रही। इस मूवी का बजट 600 करोड़ का हो चुका है वैसा बताया जा रहा है और 600 करोड़ के बजट को देखते हुए तो कोई भी ये कह सकता है कि यार 600 करोड़ रुपए तो कहीं ना कहीं स्वाहा हो चुके हैं। और जिस प्रकार से धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप इस मूवी के ऊपर लगातार लग रहा है वो एक अलग ही पूरा का पूरा माजरा है। खैर, आप लोगों का इस विषय में क्या कहना है comment करके जरूर बताइएगा। मेरे सुनिए फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।